पूजा लूथरा यूट्यूब चैनल दोस्तों बालों में तेल लगाने के बारे में तो आपने सुना ही होगा लेकिन नाभी में तेल लगाने के चमतकारी फायदों के बारे में आपने शायद ना सुना हो तो मैं आपको बता दूँ नाभी शरीर का एक बहुत ही चक्र जुड़े होते हैं अगर आपकी तवचा ड्राय है या आपके पेट में तर्थ है तो नाभी में कुछ बुंदे तेल की लगाने से आप कई तरहा की समस्याओं से निजात पा सकते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि नाभी में तेल लगाने के फायदे कौन-कौन से है और ये भी बताऊंगी कि किस प्राब्लम के लिए आपको कौन सा तेल अपनी नाभी में लगाना है दोस्तों अगर आपको अपच, दस्त और फूड पॉजनिंग जैसी समस्या है या आपके पेट में बहुत तेज दर्ध हो रहा है तो तुरंत राहत पाने के लिए आप अपनी नाभी में जिंजर इसेंशल ओयल या पेपरमेंट इसेंशल ओयल लगा ले या तो अद्रक का दर्ध से परिशान है आज कर देखा जाता है कि 40-50 अमर के लोगों में ही घुटनों का दर्ध जोडों का दर्ध शुरू हो जाता है जिससे वो चल भी नहीं पाते है तो अगर घुटनों का दर्ध आपको परिशान कर रहा है तो सोने से पहले नाभी में अरंडी का तेल में आपको घुटनों के दर्ध से राहत मिल जाएगी अगर आप मुहासों की समस्या से परिशान है आपको एकने और पिंपल्स बार बार होते है तो आप अपनी नाभी में नीम का तेल लगाए आपको करना क्या है रात को सोते हुए नाभी में नीम के तेल की कुछ बूने दाल देनी है और फिर हलके से उंगलियों की सहायता से मसाज करनी है इस से आपको एकने और पिंपल्स की समस्या जो है वो दूर हो जाएगी इसके अलावा अगर आप माँ बनना चाहती है और आपकी प्रजनन शमता कमजोर है या आप कंसीव नहीं कर पा रही है तो आप प्रुष और महिला दोनों ही लगा सकते है यह तेल दोनों की फॉर्टिलिटी को बढ़ाएगा महिलाई यह तेल लगाकर अपने मैंस्ट्रोल साइकल संबंदी समस्याओं से निजाद पा सकती है वहीं पुरुषों में यह तेल स्परम काउंट की क्वालिटी इंप्रूव क अगर आपको बार बार स्किन इंफेक्शन होते हैं फंगल इंफेक्शन या बैक्टीरियल इंफेक्शन बार बार होते हैं तो आप टी ट्री ओयल या फिर सरसों का तेल नाभी पर लगाए इससे आपको स्किन से संबंदित समस्याओं से चुटकारा मिलेगा फंगल और बैक का important source है नवल चक्र आप में creativity का विकास करता है नवल चक्र शरीर के बीचो बीच होता है इससे शरीर के बाकी चक्र भी जुड़े होते हैं तो आप नहाने के बाद या फिर सोने से पहले चंदन का तेल और rosewood oil को आपस में मिला कर लगाएंगे तो इससे आपके अंदर creativity का विक बढ़ेगी, stress दूर होगा, depression दूर होगा और आपका दिमाग विक्सित होगा इसके अलावा अगर आपका चेहरा सूखा और बेजान रहता है तो बादाम का तेल लीजिए और उंगलियों से हल्की मालिश करते हुए अपनी नाभी में लगाएं फिर अच्छी नींद लें इ तो रात को सोते समय नाभी में देसी घी लगाएं इससे आपके होट नाच्रली गुलाबी रहेंगे और मुलायम भी बने रहेंगे इसके अलावा कई लोगों को जब periods आते हैं तो बहुत तेज दर्द होता है, cramps होने लगते हैं और समझ में नहीं आता है कि वो क्या करें औ और उससे नाभी पर हलके हाथों से मसाज करनी है, बहुत ही जल्दी दर्द दूर हो जाएगा, तो देखा आपने नाभी पर तेल लगाने के कितने सारे जमतकारी फायदे हैं, तो आप भी अपनी health problem के अनुसार, अपनी beauty problem के अनुसार नाभी पर तेल लगा सकते हैं, आपक कि उनकी भी knowledge बढ़ सके, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो अभी कर लीजे, जब आप subscribe करें, तो बैल आइकन को भी ज़रूर हिट करें, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो को notifications मिल सके, और आप मेरे सभी वीडियो देख सके, तो मैं आपसे मि टेख सके, तो अभी तेख तेख सक्भाराए, तो अभी बढू ये तेख सके, तो अभाब तसflanzen रोड़ का शरल को का कायोंने पाborरूर, तो शरल के वाले सके, तो आपको भी तो मेरे सेख टो बार आपना श्यार, जोया सकत पुलिये, तो चेख सके, झापको रच्ग झ